हेलो फ्रेंट्स एंड वेरी वेलकम त्यूमा यूट्यूब चन्सों फ्रेंट्स अभी तकर आपने मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्रेंट्स आप यहाँ पनमिस करने वाले हैं वो सारी ओपॉचिनिटी जिसके तुरू आप फ्री में क्रिप्टो करनसी में या क्रिप्टो में तो फ्रेंट्स चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए जो चलिए अफ्रेंट्स यहाँ पर मैं आपको आज जो है पाई नेटवर्क काफी दिनों से मैंने इसके बारे में जो है वीडियो नहीं डाली है तो थोड़ा सा एक मेरे प खासतोर से उनके लिए तो यहाँ पर वो अगर वीडियो पूरी वाच करेंगे पूरो एंड तक देखेंगे तो फ्रेंस यहाँ पर आपको पता चलेगा कि किस तरीके से आप आने वाले टाइम में पाई नेटवर्क के रिगार्डिंग आप ट्रांसेक्शन करेंगे फीचर विद पाई करंसी एंड पाई प्लेटफॉर्म फॉलो दोक्विमेंटेशन तो इंस्टॉल एंड यूज दिस पाई एस्टी के प्लेटफॉर्म है यह अगर आपको यह एप्लिकेशन जो है बिल्ट करना चाते हैं तो यह उनके लिए यह उप्शन है यहाँ पर आप पाई जो बनी Rough और इंटर वह उसकती है अगर वह लोग इसको अलाव करते हैं जिसके तुरू आप यहाँ पर application build कर सकते हैं, पाई SDK, जो लोग पहले से कभी application install बनाना जानते हैं, या कभी की होगी, तो वो लोग पहले से ही मतलब इसको चीज को समझ सकते हैं, कि पाई SDK का मतलब क्या होता है, खेर यह तो एक अलग concept है, जो हमारा main concept है, जिसके बारे में ज़्यादा तर लोग जानना चाते हैं, कि आकर है क्या, तो फ्रेंज, पाई developer sandbox आप यहाँ पर आप option देख सकते हो, पर testing, तो पाई app developer sandbox is a tool to help developer test and visualize their apps on PIE apps, platform using the PIE SDK, all data test users and balances in the sandbox are procedure and have no connection to the production data of real panel, तो यहाँ पर हम अभी wallet के regard यहाँ पर हम टेस्ट करेंगे, यहाँ पर यह बोला हुआ है, कि आप इसको टेस्ट कर सकते हैं यहाँ पर, तो जो भी users हैं, जिन लोगों आता है, वो यहाँ पर कर सकते हैं, अब मैं यहाँ पर आपको simply test our demo app पर open करके, आपको यहाँ पर test करके दिखाऊंगा किस तरीके से आप जो है transfer कर पाएंगे, तो अब let's suppose यह आपने wallet जैसा interface यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, इस तरीके का कुछ wallet होगा, यह जो आपको left side में दिखाई दे रहा है, तो फ्रेंस इस तरीके से आपको wallet होगा, मतलब उसके अंदर features और भी होगे बट जो आपका main चीज होगा ठीक है, जहाँ पर आप जागर के टांसेज़ करो वो कुछ इस तरीके से नहीं से राएगा, वो यहाँ पर अपने कुछी Google, sorry, अपने desktop पर या पर अपने laptop पर open कर सकते हैं और यहाँ पर डाल सकते हैं developers.minepy.com तो यह website है, आप जाकर एक खुद भी टेस्टिंग कर सकते हैं और यहाँ पर आप जब डालेंगे amount ठीक है, तो यह देखो, आप सबसे पहले मैं आपको username के बारे मताता हूँ, जैसे कि for example आपको username यह provide है, किसी भी और crypto wallet का यह username रहेगा, यानि for example कोई एक Kevlon नाम का बंदा है सामने से, उसका crypto wallet है, उसकी user ID यह है, तो आप सबसे पहले क्या करोगे, यह देखते हो, आप यहाँ पर select कर सकते हैं कोई भी user, तो देखिए जैसे अब मैंने यहाँ पर ally clock कर दिया, तो यह यहाँ पर देख सकते है, viewing as a test user, तो अब मेरा जो नाम है, वो ally Clark है, यानि कि मे transaction यहाँ पर करना है, ठीक है, और reason कुछ भी डाल देते हैं कि जैसे sale, ठीक है, यहाँ पर मैं डाल देता हूँ, और उसके बाद यहाँ पर pay option पर click कर देता हूँ, ठीक है friends, तो यह मैंने यहाँ पर click किया, अब आप देख सकते हो, send 00152 demo, तो मैं ally Clark को, यह मेरा यह आप application इसे तरीके से जो आपकी pay network application जो आपका user name में वहाँ पर आप कराएगा, उसके बाद जब किसी person को आपने send करना है, तो जैसे कि यहाँ पर by default यह जो आ रहा है कि आपको इस person add the rate demo जो भी है, ठीक है, तो आपको इस पर send करना है, तो this app is requesting that you make the following transfer इस तरीके से आएगा, तो यह जो demo है, यह आपको shoes बेजेगा, आपको payment करनी है, आप क्या करोगे, recipient, यानि जो demo है, जो आपको बेजेगा shoes, आप उसका address यहाँ पर डालोगे, जैसे कि यह recipient है, तो वो recipient आपका हो जाएगा, reason, sale, ठीक है, तो मैंने कुछ buy किया है, और जो भी sale वगरा ठीक है, तो आप यहाँ पर हम डाल सकते हैं, उसके बाद फिर आप देखो, 0.001 पाई, तो पाई विल नौट बी मूट फ्रम यह एकाउंट, क्योंकि यह test वाला है, इसलिए यहाँ पर यह शो हो रहा है कि पाई विल नौट बी मूट फ्रम यह एकाउंट, यानि कि आपके जो account, main account है, जो real account है, वहाँ से आपको कोई भी मतलब इस पर फेक्ट नहीं पड़ेगा, यहाँ पर यह सिर्फ एक test है, अब यहाँ पर मैं देखो, आपको 0.001 पाई, यहाँ पर इस तरीके से जब आप किसी को transfer करोगे wallet में, आप ने इस तरीके से confirm कर देना है, ठीक है फ्रेंस, अब यह confirm ह हो गया, तो following transfer has been successfully executed, तो इस तरीके से यह आप देख सकते हो, transfer succeeded, इसी तरीके से आप in future Pi के wallet में transfer कर पाऊगे, यह उन लोगों के लिए है, जिनको, जिनोंने कभी crypto में transfer नहीं किया, crypto wallet यूज नहीं किया, यह उन लोगों के लिए, तो फ्रेंस, इस तरीके से, यहाँ पर जो लोगों के साइद, जो issue होंगे, वो इस video के अंतर resolve हो चींगे, कि हम किस तरीके से transfer करेंगे, किस तरीके से sale करेंगे, क्योंकि यह जो method है, यह सिर्फ कोई चीज़ पर्चेस करने के लिए नहीं, बलकि आप जब किसी को, sorry, जब आप अपने coins जब किसी को sale करेंगे, जब होप की वीडियो आपको अच्छे समझ माई हो, अब अगर आपकी कोई क्वेरी है, कोई भी आपका question है, तो आप मुझे comment section में comment कर सकते हैं, साधी friends जिन्हों अभी तक पाई अपने टव का application को install नहीं किया, ज़रू install करिए, accounts बनाईए, mining करिए, और जो friends, अगर 24 घंटे के बाद आप mining करना भूल जाते हो, on करना भूल जाते हो, friends, जो है, आप alarm लगा लिजिए, but mining करना मत भूलिए, जल्द ही launch होने वाला है, launching date काफी नस्दीक है, ठीक है, launching महीना जो भी होगा, तो सारे concept काफी तेजी से भाग रहे है, तो friends, start कर लिजिए, and thank you so much, thank you for watching my video, मिलते हैं, next video में किसी और information के साथ, तब तक के लिए, very very goodbye, take care,